आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी पंजाब में रैली करने गए थे, लेकिन एक बहुत बड़ा security breach हो गया, जिसकी वजह से प्रधानमंत्री मोदी जी ने रैली कैंसिल कर दी। आपको पता ही है पंजाब में इलेक्शन हैं, तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया। बीजेपी यह आरोप लगा रहा है कि ये तो जान से मारने की साजिश है प्रधानमंत्री मोदी जी को। ऐसा है, पंद्रह से बीस मिनट तक ये फ्लाई ओवर पे खड़े रहे प्रोटेस्ट की वजह से, ऐसा था। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने बोला है पंजाब से कि भाई पूरी की पूरी जो security breach हुई इस पर आप रिपोर्ट दें। अमित शाह का ये आ, मतलब होम मिनिस्टर अमित शाह ने ट्वीट किया है। पीएम का जो शेड्यूल था, ट्रैवल प्लान था, वो पंजाब सरकार को, पंजाब गवर्नमेंट को एडवांस में ही पहुंचा दिया गया था। तो पंजाब को अरेंजमेंट करना था, सिक्योरिटी इन्हीं को प्रोवाइड करनी थी क्योंकि पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है। पंजाब गवर्नमेंट को एडिशनल सिक्योरिटी लगानी थी और कुछ भी रोड पे मूवमेंट, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी जा रहे हैं ना, नरेंद्र मोदी जा रहे हैं, प्रधानमंत्री है वो, कोई भी पीएम होता तो उनकी सिक्योरिटी बड़ी टाइट होती है। तो यहां पे हम ये देखते हैं कि प्रोटेस्ट हो गया, जिसकी वजह से पीएम को फ्लाईओवर पे वेट करना पड़ा। तो यही चीज है। अब बीजेपी का कहना है कि भाई ये तो मारने की साजिश है, ये तो रोकने की साजिश है। पंजाब के चीफ मिनिस्टर चरणजीत सिंह चन्नी ने बोला कि भाई कोई भी सिक्योरिटी lapse नहीं था और यहां पे आखिरी मिनट पे प्रधानमंत्री जी का प्लान था कि वो रोड से जाएंगे। लोकल टीवी चैनल से बात करते हुए चन्नी ने यह बोला है कि कोई सिक्योरिटी lapse नहीं था भाई, मैं खुद प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी पिछली रात देख के आया था, लेकिन रोड प्लान जो है वो एकदम लास्ट मिनट पे आया। इससे पहले वो हेलीकॉप्टर से आने वाले थे। मिनिस्ट्री ऑफ होम, होम अफेयर्स की माने तो पीएम भटिंडा में वेंसडे को आ गए, वेंसडे को लैंड किए ये, और उसके बाद नेशनल मार्टियर्स, मार्टियर्स मेमोरियल इनको जाना था हेलीकॉप्टर से, लेकिन बारिश बहुत हुई, पुअर विजिबिलिटी, क्योंकि आपको पता ही है बहुत ठंड पड़ रही है, तो पीएम को 20 मिनट तक इंतजार करना पड़ा वेदर को क्लियर होने में। जब वेदर इंप्रूव नहीं हुआ तो फाइनली इन्होंने डिसाइड किया कि मैं काम करता नेशनल मार्टियर्स मेमोरियल रोड से जाते हैं, जो कि 2 घंटा लगेगा, तो इसीलिए वो रोड से गए। कंफर्मेशन आ गई, ठीक है। अब यहां पे जो पंजाब के डीजीपी हैं उन्होंने अरेंजमेंट कर दी, लेकिन 30 किलोमीटर नेशनल मार्टियर मेमोरियल जो कि हुसैनवाला में पड़ता है, वहां पे 30 किलोमीटर दूर रह गया था। तब पीएम का कॉन्वॉय एक फ्लाईओवर में आ गया और वहां पे रोड जो है इट वाज ब्लॉक्ड, प्रोटेस्टर्स ने रोड को ब्लॉक कर दिया और प्रधानमंत्री 15 से 20 मिनट तक, बताइए देश का प्रधानमंत्री 15 से 20 मिनट तक यहां पे स्टक रहा है। सो यही बोला है कि MHA ने, ये पूरा MHA ने बताया है।
तो फाइनली वो भटिंडा एयरपोर्ट वापस गए और वापस लौटे, मतलब रैली कैंसिल कर दी गई। तो यहाँ पे अमित शाह ने कांग्रेस को ब्लेम किया कि कांग्रेस की सरकार है पंजाब में, कि जिस तरीके से पंजाब में कांग्रेस ने ये किया है प्रधानमंत्री के साथ, साफ साफ जाहिर होता है कि पार्टी क्या सोचती है और किस तरीके से फंक्शन करती है। यहाँ पे ये भी बोला है कि लगातार लोग इनको रिजेक्ट करते हैं लेकिन तब भी ये लोग बात नहीं मानते। बाकी बीजेपी लीडर्स ने भी स्टेट गवर्नमेंट को तगड़े से यहाँ पे अटैक किया है। पॉलिटिक्स बहुत भयानक तरीके से हो गई है। जेपी नड्डा ने भी ये ट्वीट किया कि ये बहुत दुख की बात है कि पीएम जो है वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स नहीं देख पाए। पंजाब में बहुत करोड़ों के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी देखना था, वो नहीं देख पाए। बोला कि स्टेट पुलिस कोई आदेश थे कि भाई लोगों को प्रिवेंट करे, है ना, प्रोटेस्ट ना हो पाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बहुत ज्यादा जाम भी था और मैटर वर्स तब हो गया जब सीएम चन्नी फोन पे ही नहीं आ रहे थे। मतलब ये मैटर को सॉल्व करने के लिए जो सीएम है वो फोन पे ही नहीं आ रहे थे। सीएम चन्नी ने बोला है कि भाई सत्तर हजार कुर्सियां लगाई गई थी पीएम की रैली के लिए, लेकिन सात सौ लोग ही आए थे। कैप्टन अमरिंदर सिंह का ये ट्वीट आया है कि कंप्लीट फेलियर है law and order Punjab CM और एचएम इन पंजाब। अगर आप प्रधानमंत्री के लिए स्मूथ पैसेज नहीं दे सकते, वो भी दस किलोमीटर है खाली पाकिस्तान बॉर्डर से, तो आपको कोई राइट नहीं है कि आप ऑफिस में स्टे करें। तो आपको पता ही अभी कैप्टन अमरिंदर सिंह हटे थे और उसके बाद चन्नी आए हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था कैप्टन अमरिंदर, अमरिंदर सिंह ने। स्मृति ईरानी ने भी बोला है कि भाई ये तो मारने की चाल थी। फिर चन्नी ने ये बोला कि भाई देखो ऐसा एज अ पंजाबी मैं तो मर जाऊंगा किसी भी जिंदगी को बचाने के लिए, कोई भी security breach नहीं हुआ। राजकुमार विर्क जो कि पंजाब के मिनिस्टर हैं, उनका ये आरोप है कि भाई प्रधानमंत्री को पता था कि कोई आया ही नहीं उनकी रैली में, इसीलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो वापस जाएंगे, तो उसमें security breach कहाँ से है। मिस्टर सुरजेवाला, रणदीप सिंह सुरजेवाला जो कि कांग्रेस लीडर हैं, उन्होंने बोला कि भाई बीजेपी को इतना ज्यादा गुस्सा नहीं करना चाहिए। दस हजार सिक्योरिटी पर्सनल जो हैं वो पीएम की रैली के लिए डिप्लॉय किए गए थे, सारे के सारे अरेंजमेंट्स कर दिए गए थे। पीएम का ये डिसीजन था कि वो रोड जर्नी करेंगे, ओरिजिनल शेड्यूल का ये पार्ट ही नहीं था। तो यही सब हो रहा है। अब जो भी है security lapse तो हुआ, देखेंगे फिलहाल आगे क्या होता है। भाई इलेक्शंस आ रहे हैं तो अब ये सब तो चलता ही रहेगा। बस वही है कि देख लीजिए यहाँ पे सब रैली की security lapse की बात कर रहे हैं, लेकिन जो आप पब्लिक के साथ security breach कर रहे हो, हाँ कोविड फैला हुआ है और ये तड़ातड़ रैलियां जो पॉलिटिकल पार्टीज कर रही हैं, उनका कौन जिम्मेदार है? उसका तो जवाब दीजिए महाराज। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.